नमस्कार दोस्तों स्वागता है आपका हमारे यूटूब चैनल जरदारी क्लासेज में दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे हाँ पे बागेश्वर जन्पत के 30 प्लस महत्तोपून प्रेशनों के बारे में हमारे जो जिल्ला सीरी चल रहे है उसमें बागेश्वर जन्पती में आपको पहले कम्प्लीट करा चुका हूँ और आज हम यहाँ पे बागेश्वर जन्पत के 30 प्लस महत्तोपून प्रेशनों के बारे में चर्चा करेंगे जो कि आपके आगा में एक्जाम के लिए बहुती महत्तोपून होंगे तो शुरुवात करते हैं दोस्तों आज की वीडियो और इसका पीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिशन में दिया जाएगा सभी 13 जन्पतों के MCQ आपको उस पीडियो में मिल जाएंगे पहला क्वेशन है किस इस थल को उत्तर का वारानसी कहा जाता है उत्तर का वारानसी कहा जाता है यहाँ पे बागिस्वर को डी ओप्शन हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर बागिस्वर को उत्तर का वारानसी कहा जाता है और साथ इसाथ बागेश्वर को तीर्थ राज भी कहा जाता है तो ये भी आपको नोट करना है तीर्थ राज किसे कहा जाता है बागेश्वर को और बागेश्वर में सूरतीर्थ भी है और अगनी तीर्थ सूरतीर्थ और अग्नितीर्थ के मद्य इस्थित है बागेश्वर तो इसलिए बागेश्वर को अग्नितीर्थ के नाम से भी जाना जाता है तो यह सभी फैक्ट में वैसे आपको बागेश्वर जन्पत में पहले ही बता चुका हूँ तो पहले का हो जाएगा D option सही आंसर Question number 2 है सुन्दर ढूंगा दर्रा किसके मद्य इस्थित है सुन्दर ढूंगा दर्रा है दोस्तों चमोली और बागेश्वर के मद्य इस्थित तो यहां पे जो सही answer हो जाएगा B option बागिश्वर और चमोली के मद्य इसित है सुन्दर ढूंगा दर्रा एक और दर्रा है बागिश्वर में ट्रेल पास दर्रा तो ट्रेल पास दर्रा है जो कि बागिश्वर और पिथोरोगड के मद्य इसित है और इस ट्रेल पास दर्रे की कोज कमेशनर ट्रेल द्वारा 1830 में की गई थी तो ट्रेल पास दर्रा बागेशवर पितोरगण के मध्या जबकि जो सुन्दर ढूंगा दर्रा है ये है बागेशवर और चमॉली के मध्या क्वेशन नमबर थी है बागेशवर जन्पत का गठन कब किया गया सही आंशर क्वेशन नमबर चार है बागेशवर किस नदी के तटपर बसा हुआ है जो बागेशवर है वो बसा हुआ है सर्यू नदी के तटपर यानि यहाँ पे हो जाएगा A option सही आंसर बाकि यहाँ पे कोशी नदी यह भी बागिस्वर से बहती है पिंडर नदी हो गई जिसका उद्गम पिंडरी ग्लेसर से यानि बागिस्वर से होता है और यह कण पुर्याग में अलग नंदा से संगम करती है ठीक है और काली नदी के बारे में आपको बता चुका हूँ तो कुल्मा के जो सर्यू नदी है दोस्तों यह है बागिस्वर जो कि सर्यू नदी के तटपर बसा हुआ है A option हो जाएगा सही आंसर Question No.5 है कोसानी का प्राची नाम क्या है जो कोसानी है उसका प्राची नाम है बलना C option हो जाएगा सही आंसर कोसानी का प्राची नाम है बलना और कोशिक मुनिकी तपस तली होने के कारण इसका नाम क्या पढ़ा कोसानी पढ़ा एक और महित्वपूर्ण प्रेस्ट बन सकता है कि जो कोसानी है वो किस पहाड़ी पर इस्थित है तो पिंगनाथ पहाड़ी पर इस्थित है कोसानी C option हो जाएगा कोसानी का प्राची नाम बलना है Question number 6 है हाथ छीना जलास है किस जनपद में है Question number 7 है बागेस्वर नगर पालिका का गठन कब किया गया बागेस्वर नगर पालिका का जो गठन किया गया वो किया था 1968 में D option हो जाएगा सही answer और 1976 में बागेस्वर को एक परगना घोसित किया गया था और उसके बाद 1997 को बागेस्वर को एक अलग जिल्ले के रूप में गठन किया गया लेकिन नगर पालिका कब गठन किया गया बागेस्वर को 1968 में Question number 8 है निम्ण में से कौन सा दर्रा बागेस्वर और पिथोरगड को जोडता है बागेस्वर और पिथोरगड की मद्य जो दर्रा है वो है ट्रेल पास दर्रा ट्रेल पास दर्रे की खोज कुमाओं कमिशनर ट्रेल द्वारा की गई थी अठारा सो तीस में 3830 में इस दर्रे को Commissioner Trail द्वारा खोजे गये था तो इसलिए इस दर्रे का नाम क्या है? Trailing Pass दर्रा है Commissioner Trail के नाम से और ये Trailing Pass दर्रा है बागि स्षर और पिथरगड जनपत के मध्या Question number 9 है कुमाओं का धान का कटोरा most important question दोस्तों कुमाओं का धान का कटोरा किसे कहा जाता है कोसी नदी को बी option हो जागा यहां पे सही answer अगर कोसी नदी के बारे में अन्य महित्वपूर्ण प्रस्न बनते हैं तो पूछा जा सकता है कि कोसी नदी का उद्गंखहां से होता है तो बागेश्वर के कोसानी से और ये बागेश्वर, अलमोडा, नहनिताल और उद्दम सिंग नगर यानि कुमाओं के चार प्रमुख जनपदों से बहती है तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है कुमाओं का धान का कटोरा भी कहा जाता है अब देखो करिवार क्या होता है, करिवार गाति पूषजाता है गाति तो कौन सी गाति कुमाओं का धान का कटोरा कहा जाता है questions number 10 है, दुर्गा कोट चोटी किस जनपद में है दुर्गा कोट चोटी तो ये जो दुर्गा कोट चोटी है ये है दोस्तों बागिश्वर जनपद में जो बागिश्वर जनपद की सुन्दर ढूंगा घाटी है अब दोखो सुन्दर ढूंगा घाटी कहा है तो ये आपकी बागिश्वर में है तो बागिश्वर की जो सुन्दर ढूंगा घाटी है वहाँ इसे थे दुर्गा कोट चोटी C ऑपसन हो जाएगा, सही आंसर Question number 11 है गोमति वसर्यू नदी का संगम कहा पर होता है गोमति और सर्यू नदी का जो संगम होता है वो होता है बागिशवर में B ऑपसन हो जाएगा, सही आंसर बागिस्वर में गौमती नदी जो कि बागिस्वर में सर्यू नदी से मिल जाती है सर्यू नदी इसका उद्गम बागिस्वर से ही होता है बागिस्वर के सरमूल नामक इस्थान से और जो ये सर्यू नदी किसकी सायक नदी है ये है काली नदी की सायक नदी पंचेस्वर में ये काली नदी से मिल जाती है लेकिन उस्ते पहले सर्यू नदी में गौमती नदी संगम करती है बागेश्वर में कोसानी को कहा था गांधी जी ने भारत का सुर्जर लेंड और कोसानी कहा है बागेशर में है 1929 में 1939 में कुमाउं यात्रा के दोरान गांधी जी ने यहां पर वास किया था कोसानी का प्रवास किया था और यहीं पर इन्होंने यंग इंडिया नामक पुस्तक भी लिखी थी और इन्होंने भारत का सुर्जर लेंड कहा था कोसानी को C option हो जाएगा सही आंसर Question number 13 है पिंडर नदी का उदगम बागेश्वर के पिंडरी ग्लेशर से होता है यह किसकी सहायक नदी है तो पिंडर नदी है अलक नंदा की सहायक नदी और यह कान प्रियाग में चमोली के कन प्रियाग में बागेश्वर से होते हुए चमोली के कन प्रियाग में यह पिंडर नदी अलक नंदा से संगम करती है तो C option हो जाएगा सही आंसर Question number 14 है सुकुंड ताल सुकुंड ताल किस जनपद में है तो सुकुंड ताल है बागेश्वर में सुकुंड ताल और एक अन्यकुंड है देवी कुंड देवी कुंड किस जनपद में है तो यह भी आपका बागेश्वर में हो जाएगा और सुकुंड ताल किस जनपद में है तो ये भी हो जाएगा बागेश्वर में क्वेशन नमबर 15 है बागेश्वर में इस्थित बागनात मंदिर किस भगवान का मंदिर है तो भगवान सिव को समर्भित है बागिश्वर का बागनात मंदिर ये भगवान सिव का मंदिर है और जो बागनात मंदिर है ये कौन सी नदी के तटपर बसा है तो सर्यू वगोमती क्योंकि इसी मंदिर के निकट सर्यू और गोमती नदी का संगम होता है बागिश्वर में औ उसका निर्मान कत्तिवरी सासकों ने कराया था लक्षमी चंद जो वर्तमान मंदिर है उसका निर्मान किस ने कराया था चंद सासक लक्षमी चंद ने वसे देखो यहां पर दो चीज़े हैं जो बागनात मंदिर है उसका निर्मान सुरुवात में कत्तिवरी सासकों ने कराया लेकिन जो वर्तमान मंदर आपको दिखता है उसका निर्मान कराय था चंद सासक लक्षमी चंद ने क्योंकि ये महत्वपोन प्रेशन कई बार एकजामें पूछा जा चुका है क्वेसन नंबर 16 है निम्नमे से बागिश्वर का एक परसिद मेला उत्रायनी मेला स्यालदे विकोती मेला नुनाई मेला या चेती मेला तो सबसे परसिद मेला है बागिश्वर का उत्रायनी मेला उत्रायनी मेला जो की बागिश्वर में सर्यू और गोमती नदी के तड़ पर ह पर साल मकर संक्रांति की दिन लगता है और इसका एतिहासिक महत्व भी है क्योंकि 14 जनवरी 1921 को यहां पर एक बहुत बड़े जन सेलाब यहां पर उम्रा था क्योंकि कुली बेगार प्रथा को समाप्त करने का संकल्प यहां पर लिया गया था 14 जनवरी 1921 को तो इसलिए एति प्राइनी मेले का जोकी बागेशवर का एक परसिद मेला है question number 17 है आपे सुंदर धुंगा घाटी किस जनवर्पद में है तो बागेशवर में हो जाईगी सुंदर धुंगा घाटी और इसी सुंदर धुंगा घाटी में है दुरगा कोट चोटी दुरुगा कोट चोटी का है तो ये भी आपकी बागिस्वर में है सुन्दर ढूंगा गाटी में question number 18 है सास बहु खेत नामक इस्थल इस्थित है सास बहु खेत ये भी आपका बागिस्वर जनपत में है सास बहु खेत नामक इस्थल question number 19 हαι बैजनात मंदिर कौन से नधी के तट पर इस्थित है जो बैजनात मंदिर है ये इस्थित है गोमति नधी के तट पर वेशो बैजनात मंदिर के निकट गोमति और गरुड गंगा गोमति नधी और इसकी एक साहायक नधी है गरुड गंगा या गरुड नदी इन दोनों का संगम होता है बैजनात मंदिर के निकट तो मुख्य नदी इनमें से गोमती नदी है और आप्शन में भी यहां पे गोमती है तो इसलिए भी आप्शन सही आंसर हो जाएगा अब आपको देखना यह है कि अगर गोमती और गरुड कहीं पे दिया गया है तब दोनों आप्शन सही आंसर हो जाएगे ठीक है तो बैजनात मंदिर कौन सी नदी के तटबर है गोमती नदी और साथ सा गोमती नदी के जो सायक नदी है गरुड गंगा गरुड गंगा और गोमती नदी का संगम होता है बेजनात मंदिर के निकट पिनाकेश्वर महादेव मंदिर कहां इस्थ है पिनाकेश्वर महादेव मंदिर है कोसानी में कोसानी में एक पहाड़ी है पिंगनात पहाड़ी तो इसी पिंगनात पहाडी पर कोसानी भी इसीत है और ये पिनाग इस्वर महादेव मंदिर भी इसीत है पिंगनात पहाडी पर D option हो जाएगा सही answer question number 21 है अगने तीर्थ वो सूरे तीर्थ किस जन्पद में है अगने तीर्थ और सूरे तीर्थ के मध्य बसा हुआ है कब किया गया то 1968 में बागिश्वर नगर पालिका का गठन किया गया था Q23 बागिश्वर जनपद में निवन में से कौन सा कुंड है एक मातर कुंड इनären से जो बाग इस्वर में है वो है दोस्तों यहां परी सु कुंड C option हो जाएगा सही answer और एक अन्य कुंड है बागिसवर में देवी कुंड तो ये दोनों कुंड आपको नोट करने हैं सुकुंड और देवी कुंड कौन से जन्पद में है तो बागिसवर में Question number 24 है बागिसवर जन्पद राज्य के कितने जन्पदों से सीमा बनाता है तो बागिसवर जन्पद राज्य के तीन जन्पदों से सीमा बनाता है पितोरगढ, चमॉली और अल्मोडा इसके पूरव में है, पूरव और पस्थे में पितोरगढ पूरव हो गया और साचत पूरव उत्तर में ठीक है, पस्थे में उत्तर में पूरा और उत्तर में हो जाएगा पिथोरगड यह मने पूरा महव आपको बता रखा है उसके बाद इसके पसी में हो जाएगा चमोदी और दक्षिन में हो जाएगा अलमोडा तो पिथोरगड चमोडी और अलमोडा से यह सीमा बनाता है तो B option हो जाएगा सही आंसर Question number 35 कोसानी कौन सी पहाड़ी पर बसा हुआ है नीलेश्वर परवत पर भीलेश्वर परवत दनगल परवत या पिंगनाथ परवत तो इसका D option हो जाएगा सही आंसर पिंगनाथ परवत पर इसी थै कोसानी Question number 26 से बागेश्वर जनपद को अलमोडा से पिर्थक कर नए जनपद के रूप में गठित किया गया तो कब गठित किया गया था बागेश्वर जनपद को तो ये किया गया 15 सितंबर 1997 को और किस जनपद से इसको अलग किया गया अलमोड़ा से प्रथा करके एक नया जनपद गठित किया गया था बागेश्वर जनपद 15 सतम्बर 1997 को Q27 निवनमे से राज्य का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशर देखो राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशर है गंगोत्री ग्लेशर जोकी उत्तरकासी में इस्थित है जबकि राज्य का जो दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशर है वो है पिंडारी ग्लेशर जोकी बागेश्वर में इस्थित है Q28 महात्मा गांधी जी ने कोसानी में यंग इंडिया नामक पुस्तक कब लिखी थी तो देखो 1939 को गांधी जी कुमाउं यात्रा पर आये थे एक ये महत्तपूर्ण प्रेशन भी बनता है कि गांधी जी कुमाउं यात्रा पर कब आये थे तो 1939 को और इसी समय इन्होंने कोसानी में यंग इंडिया नामक पुस्तक लिखी थी और कोसानी को इन्होंने भारत का सुर्जा लेंड भी बताया था question 39 बागनाथ मंदिर किस सैली से बना हुआ है तो बागनाथ मंदिर की जो सैली है दोस्तों वो है नागर सैली यानि डी ऑप्सन हो जाएगा इसका सही अनसर question 39 कौन सा जन्रपद नीले सवर परवत वजीले सवर परवत के मध्ध्य इष्थित है C option हो जाएगा बागेश्वर जनबद है नीलेश्वर परवत और भीलेश्वर परवत के मद्य इस्थित Question number 31 है बागेश्वर जिल्ले का जनगहनत कितना है तो बागेश्वर का जनगहनत है 116 यानि A option हो जाएगा इसका सही answer अब यहाँ पर देखो लिंगानुपात कितना है तो 1090 है बागेश्वर का लिंगानुपात जबकि इसका जनगहनत कितना है तो 116 Question number 32 है गांधी जी ने स्रीमद भागोत पर अपनी परसिद्ध भूमी का अनासक्ति योग कहां लिखी थी तो देखो बागेश्वर में कोसानी में प्रवास किया था महात्मा गांधी जी ने और यहीं पर इन्होंने अनासक्ति योग पर टीका लिखी थी D option हो जाएगा कोसानी में लिखी थी Question number 33 Most important question दोस्तों कि कोसानी में लक्षमी आश्रम की इस्थापना कब की गई थी तो कोसानी में देखो लक्षमी आश्रम इसी थै और 1941 में यानि C option हो जाएगा सही आंसर 1941 में गांधी जी की सिस्या सरला बहन ने कोसानी में लक्षमी आश्रम की इस्थापना की थी कब की थी 1941 में Question number 34 पांडु इस्थल नामक इस्थल कौन से जनबद में है तो पांडु इस्थल जो की कुमाओं और गडवाल की सीमा पर इसी थी एक परेटक इस्थल माना जाता है और यहां पर यह पांडु ने वास किया था ऐसा माना जाता है तो ये कौन से जनपद में आता है तो बागिस्वर में है लेकिन ये बिल्बुल गडवाल की सीमा पर भी लगता है लगबग तो कुलमना की ये गडवाल और कुमाओं की सीमा का एक केंद्र यहाँ पर आप कह सकते हैं पॉणडो इस्थल जो की बागिस्वर जनपद में बागिस्वर जनपद की कौन सी विधान सवा सीट अनुसूची जाती है तो आरक्षित है तो बागिस्वर के अगर हम विधान सवा सीटों की बात करें तो कुल विधान सवा सीटें दो हैं बागिस्वर में बागिस्वर विधान सवा सीट और कपकोट विधान सवा सीट तो यनि कुल 15 विधानसभा सीटें आरक्षित है 70 में से इसमें बागिश्वर जन्पद में कौन सी विधानसभा सीट अनुसूची जाती है तो आरक्षित है तो वो है बागिश्वर विधानसभा सीट तो यहां पर देखो कफनी भी है मैक तोली भी है और सुखराम भी है नामिक गलेश्यर का है पिथोरगड में है नामिक गलेश्यर बागिश्वर में नहीं है सी ओप्षन हो जाएगा सही आनसर तो यह टोटल 36 क्वेश्वर जनपल से सम्मंदित और काफी महत्वपूर्ण क्वेश्वर आपके आगामी एक्जाम में इनमें से अगर बागिश्वर जनपल से प्रेश्वर में बन सकता है तो इन से बाहर प्रेश्वर आपका नहीं बनेगा जिट्रेश्वर में मैं आपको बागिश्वर जनपल पहले ही पढ़ा चुका हूँ और अब इसके MCQ भी मैं आपको करा चुका हूँ तो उमीद करता है कि जिल्ला सिरिज आपको काफी पसंदारी होगी और काफी helpful रही होगी आपके लिए आपके आगा में एक्जाम के लिए तो मिलते हैं दोस्तों नेक्श वीसा तब तक के लिए धन्यवाद इसके नोर्स आपको वीडियो के description में दे दे जाएंगे